तो गाइस आज के इस वीडियो का टॉपिक है best camera smartphone under 20000। काफी ज्यादा कमेंट आ रहे थे कि भाई इस बजट के अंदर एक best camera smartphone बताओ जिसमें आप ब्लॉगिंग कर पाएं, बाकी का फोटोग्राफी काफी टॉप नॉच की कर पाएं एंड इसके अलावा परफॉर्मेंस भी टॉप नॉच की हो और बैटरी लेवल भी काफी अच्छा हो। तो भाई इन सारी चीजों को देखते हुए मैंने इस वीडियो के अंदर 4 से 5 स्मार्टफोन को इस वीडियो के अंदर ऐड करा है, जिसमें से आपको एक नए ऐसा स्मार्टफोन है जो कि पसंद आने वाला है। और मैं वीडियो के साथ ही साथ बताता चलूंगा कि भाई कौन सा स्मार्टफोन किस यूजर के लिए बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पे हम नंबर 4 से स्टार्ट करने वाले हैं, नंबर 1 तक जाने वाले हैं, यानी चारों ही स्मार्टफोन को मैंने ओवरऑल परफॉर्मेंस और कैमरा क्वालिटी के आधार पर रैंक करा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपका जो चौथे नंबर वाला स्मार्टफोन हमने रखा है जो है कि Moto G eighty five five G smartphone है। यानी गाइस ये स्मार्टफोन हाल फिलहाल के अंदर ही लॉन्च हुआ है, यानी इस बजट के अंदर ये स्मार्टफोन आता है ना, आपको एक गुड लुकिंग स्मार्टफोन आपको मिलता है एंड कर्व डिस्प्ले के साथ आता है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आपको कैमरा क्वालिटी भी टॉप नॉच की मिलती है। अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। देखो इसके बैक में आपको वीगन लेदर डिजाइन देखने को मिल जाती है, एकदम प्रीमियम क्वालिटी मिल जाती है और काफी अच्छी इन हैंड फील है इसकी। यानी अब इसके डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.7 इंचेस की पीओलेड डिस्प्ले मिल जाती है जो कि 3D curve display and 120 hertz के साथ मिलती है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है और आउटडोर के लिए आपको 1600 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। देखा जाए तो डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पर आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है, प्राइस को अकॉर्डिंग काफी अच्छे कलर्स देखने को मिलते हैं और काफी ब्राइट डिस्प्ले है। एंड इसी के साथ बैक में दो कैमरे मिलते हैं जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है जिसके अंदर सोनी LTI 600 वाला सेंसर यूज किया गया है एंड 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है जो कि माइक्रो का ही वर्क करता है। इसके मेन कैमरे के अंदर आपको OIS का सपोर्ट मिल जाता है एंड 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है। देखो सबसे अच्छी बात यह है कि फोटोग्राफी आप इससे काफी अच्छी कर पाओगे, डे लाइट हो या फिर लो लाइट हो, काफी अच्छी फोटो निकल के आ जाती है, पंची कलर्स देखने को मिल जाते हैं। लेकिन गाइस वीडियो क्वालिटी इसकी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जो कि आगे आपको स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे। एंड काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं भाई ब्लॉगिंग वगैरह के लिए कैसा स्मार्टफोन रहेगा ये। बैक कैमरा इसका 4K तक रिकॉर्ड कर सकते हो एंड फ्रंट कैमरे से आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। स्टेबलाइजेशन आपको बैक और फ्रंट में अच्छी देखने को मिल जाती है, लेकिन ज़्यादा स्टेबल देखने को नहीं मिलता। इसका कैमरा सैंपल भी आप देख सकते हो। क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 6s Gen 3 वाला चिपसेट मिल जाता है। यानी आपकी जानकारी के लिए बता दूं ये 695 के आसपास देखने को मिलता है, उससे थोड़ा सा ही ज्यादा बेटर है। इसकी क्लॉक स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा दिया है। बाकी का जो इसकी परफॉर्मेंस है वो मीडियम लेवल की देखने को मिलती है, यानी 40 FPS की गेमिंग कर पाओगे और ज्यादा हैवी वर्क आप इसके अंदर नहीं कर सकते। पांच हजार एम एच की बैटरी, 33 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है एंड इसके अलावा सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है एंड डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करें तो eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस अठारह हजार रुपये है एंड एक हजार रुपये का बैंक डिस्काउंट मिल जाता है, तो यानी सत्रह हजार रुपये के अंदर आप इसको कंसिडर कर सकते हो। यानी गाइस अगर आपका बजट सत्रह हजार रुपए के आसपास है और उसके अंदर आपको एक बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन चाहिए and three D curve display चाहिए, तो मेरे ख्याल से ये स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो गाइस यहाँ पर आपका जो तीसरे नंबर वाला स्मार्टफोन है जो है कि Vivo T three five G smartphone है। यानी गाइस ये स्मार्टफोन उस टाइम पे आया था, इस प्राइस को अकॉर्डिंग की बेस्ट कैमरा स्मार्टफोन माना जाता था। अभी के टाइम पे इसमें काफी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इसकी डिजाइन काफी अच्छी देखने को मिल जाती है, बैक में प्लास्टिक बॉडी है, एकदम सिंपल सी डिजाइन है। बाकी ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करता है, 7.9 mm की थिकनेस है, 188 ग्राम का स्मार्टफोन है। तो एक स्लिम स्मार्टफोन आप इसको बोल सकते हो, बॉक्सी डिजाइन है। बाकी का डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं, यानी 6.7 इंचेस की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले जो कि एक एमोलेड है, 120 हर्ट्ज के साथ मिलती है, पंचोल कटआउट है एंड आउटडोर के लिए आपको 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। देखो डिस्प्ले की क्वालिटी वाकई में ही काफी ब्राइट आपको मिल जाती है। बाकी का कैमरा क्वालिटी के बारे में बात करते हैं, यानी इसके बैक में आपको तीन कैमरे मिलते हैं जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है एंड इसके फ्रंट में 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। यानी इसके बैक कैमरे से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो एंड फ्रंट कैमरे से 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। बाकी गाइस इसका जो मेन कैमरा उसके अंदर सोनी I max 882 वाला सेंसर यूज किया गया है जो कि काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल लेवल के स्मार्टफोन में यूज करा है। देखो इस फोन की जो वीडियो क्वालिटी है वो भी यहाँ पे आपको अच्छी मिल जाती है, व्लॉगिंग के लिए भी सही रहेगा एंड फोटोग्राफी यहाँ पे आप काफी अच्छी कर पाओगे, डे लाइट कंडीशन हो फिर या लो लाइट कंडीशन हो। खास तौर पे इसका जो पोर्ट्रेट मोड है ना वो सबसे ज्यादा एडवांस है, यानी 2x में पोर्ट्रेट क्लिक कर सकते हो जो कि इसका प्लस पॉइंट है, काफी अच्छे पोर्ट्रेट निकल के आ जाता है एंड डायनेमिक रेंज को भी काफी अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेता है। एंड इसी के साथ आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 वाला चिपसेट मिल जाता है। सिक्सटी एफपीएस की गेमिंग आप इसके अंदर कर सकते हो, यानी मल्टीटास्किंग नॉर्मल यूज के लिए स्मार्टफोन बेस्ट रहेगा। इवन इसके अंदर आप टॉप नॉच की गेमिंग कर पाओगे। एंड यहाँ पर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है, पांच हजार एम एच की बैटरी, फोर्टी फोर वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है और गाइस सिंगल स्पीकर्स मिलता है। एंड सिक्योरिटी के लिए आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको eight G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आपको बीस हजार रुपए मिल जाती है। लेकिन गाइस सेल वगैरह चलती रहती है तो दो हजार रुपए का बैंक डिस्काउंट इसके अंदर मिल जाता है। अगर अभी भी होगा तो मैं स्क्रीनशॉट ऐड कर दूंगा। तो अगर आपको इस बजट के अंदर एक बेस्ट फोटोग्राफी वाला स्मार्टफोन चाहिए एंड वीडियो क्वालिटी भी अच्छी हो तो मेरे ख्याल से आप इसको कंसीडर कर सकते हो। तो गाइस अब बात करते हैं नंबर सेकंड वाले स्मार्टफोन के बारे में जो है कि Samsung Galaxy M thirty five five G smartphone है। तो गाइस इस बजट के अंदर काफी ज्यादा कमेंट भी आते हैं कि भाई सैमसंग का स्मार्टफोन चाहिए, तो ये स्मार्टफोन उन यूजर्स के लिए है जिनको भाई एक सैमसंग का स्मार्टफोन चाहिए या फिर एक ब्लॉगिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए, तो मेरे ख्याल से ये स्मार्टफोन आपके लिए दी बेस्ट रहेगा इस प्राइस के अकॉर्डिंग, क्योंकि इसके अंदर वीडियो क्वालिटी हो या फिर फोटोग्राफी वो यहाँ पर आपको बेस्ट देखने को मिलती है। तो अब इसके मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं, यानी कि ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करता है, 9.1 mm की थिकनेस है, 222 ग्राम का स्मार्टफोन है। यानी कि अगर आप इसको हाथ में पकड़ते हो ना तो बड़ा स्मार्टफोन फील होगा और काफी ज्यादा भारी स्मार्टफोन है क्योंकि इसके अंदर आपको बड़ी बैटरी मिलती है। तो डिजाइन वाइज भी ये स्मार्टफोन मेरे को अच्छा लगा, प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है। एंड डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.6 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, पंचोल कटआउट है एंड 120 हर्ट्ज के साथ मिलती है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन है, यानी गाइस 1000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। अगर आप इसको आउटडोर में यूज करते हैं तो उतनी ज्यादा ब्राइट डिस्प्ले लगती नहीं है, लेकिन क्वालिटी काफी ज्यादा बेटर है। एंड कैमरे के बारे में बात करें, देखो तीन कैमरे इसके बैक में देखने को मिलते हैं, जिसमें मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का जो कि OIS के साथ मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है एंड इसके फ्रंट में 13 मेगापिक्सल की सेल्फी है। यानी कि सबसे अच्छी बात यह है कि इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 FPS पे। सबसे अच्छा ये प्लस पॉइंट रहेगा ब्लॉगर के लिए जिनको एक ब्लॉगिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए, क्योंकि गाइस इसके बैक और फ्रंट कैमरे में आपको जबरदस्त लेवल की स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाती है। क्योंकि मैंने और भी स्मार्टफोन से कंपेयर करा है तो उनके अंदर उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी नहीं मिलती है जो कि इसके अंदर मिलती है। डायनामिक रेंज को काफी अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेता है। और फोटोग्राफी के बारे में बात करें, देखो डे लाइट कंडीशन के अंदर और लो लाइट कंडीशन के अंदर काफी अच्छी डिटेल देखने को मिल जाती है, लेकिन डे लाइट में थोड़ा सा ये है कि कलर्स आपको नेचुरल देखने को मिल जाते हैं। अगर आप एडिट वगैरह करोगे तो फोटो काफी ज्यादा बेटर देखने को मिलेगी। एंड यहाँ पर आपको एक्सिनोस का 1380 वाला चिपसेट मिल जाता है। देखो इसको काफी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज करा है एंड 60 FPS की आप इसके अंदर गेमिंग कर सकते हो। लिक्विड कूलिंग सिस्टम का सपोर्ट मिल जाता है, साढ़े छह लाख के आसपास अंतुतु स्कोर मिल जाता है, यानी मल्टीटास्किंग नॉर्मली इसके लिए स्मार्टफोन काफी ज्यादा बेटर रहेगा। एंड इसी के साथ गाइस आपको छह हजार एम एच की बैटरी, 25 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। चार्जर बॉक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, अलग से बाई करना पड़ेगा, लेकिन बैटरी बैकअप आपको डेढ़ दिन के आसपास मिल जाता है। बाकी का सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट है, हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिल जाता है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करें तो six G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस वैसे तो बीस हजार रुपये है, लेकिन भाई डिस्काउंट वगैरह लगा के ये स्मार्टफोन अभी आपको अठारह हजार रुपये के आसपास मिल जाता है। यानी अगर गाइस आपको एक ब्लॉगिंग के लिए स्मार्टफोन चाहिए, क्योंकि इसके अंदर स्टेबिलिटी काफी अच्छी चाहिए, तो मेरे ख्याल से इसके बैक और फ्रंट कैमरे में जो स्टेबलाइजेशन आपको मिलती है वो इस प्राइस को अकॉर्डिंग दी बेस्ट है। तो आप इसको आंख बंद करके बाई कर सकते हो अगर आपको कैमरे के लिए स्मार्टफोन चाहिए तो। तो गाइस अब बात करते हैं नंबर वन वाले स्मार्टफोन के बारे में। यानी गाइस कुछ ऐसे यूजर्स होते हैं जिनका भाई प्राइस बीस हजार रुपए से बढ़ के थोड़ा सा इक्कीस से बाईस हजार रुपए के समथिंग होता है, उन यूजर्स के लिए ये स्मार्टफोन दी बेस्ट रहने वाला है इस प्राइस को अकॉर्डिंग, जो है कि मोटो एज फिफ्टी फ्यूजन। यानी गाइस इसके अंदर आपको इन हैंड फील काफी ज्यादा बढ़िया है, बैक में आपको वीगन लेदर डिजाइन मिल जाती है, कर्व डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी का ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पर रन करता है, 7.8 एम एम की थिकनेस है, 174 ग्राम का स्मार्टफोन है, यानी गाइस काफी लाइट वेट और स्लिम स्मार्टफोन है और इन हैंड फील काफी ज्यादा जबरदस्त है। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो 6.7 इंचेस की पीओलेड डिस्प्ले है एंड 144 हर्ट्ज के साथ मिल जाती है एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिल जाती है। यानी कि डिस्प्ले की क्वालिटी प्राइस को अकॉर्डिंग काफी ज्यादा बेटर है। बाकी का मेन कैमरे के बारे में बात करें, यानी बैक में आपको दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें से मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड जो कि माइक्रो का ही वर्क करता है। एंड आपको इसमें सोनी लीटियाई 700C वाला सेंसर यूज करा गया है, देखो जो कि फ्लैगशिप लेवल के स्मार्टफोन में यूज किया गया है। देखो इसकी जो कैमरा क्वालिटी है ना वो इस प्राइस के अकॉर्डिंग काफी जबरदस्त देखने को मिल जाती है, यानी वो डे लाइट हो, इंडोर हो, आउटडोर हो, काफी बेस्ट क्वालिटी आपको प्रोवाइड कराता है। डायनेमिक रेंज को काफी अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेता है और वीडियो क्वालिटी इसके अंदर आपको काफी स्टेबल देखने को मिल जाती है। इसके बैक और फ्रंट कैमरे से आप 4K तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और स्टेबलाइजेशन आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है, यानी अगर आप ब्लॉगिंग के लिए स्मार्टफोन ले रहे हैं तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 वाला चिपसेट मिल जाता है, यानी गाइस परफॉर्मेंस प्राइस को अकॉर्डिंग काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाती है। कैजुअल आप इसके अंदर गेमिंग कर सकते हो। बाकी क्या यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, पांच हजार एम एच की बैटरी है, 68 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है। तो फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं, यानी कि eight GB RAM one twenty eight GB का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको तेईस हजार रुपये मिल जाती है, लेकिन बैंक वगैरह डिस्काउंट लगा के ये बाईस साढ़े इक्कीस हजार रुपए के आसपास मिल जाता है। तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो अगर आपको एक ऑलराउंडर सा स्मार्टफोन चाहिए तो मेरे ख्याल से ये स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो गाइस ये थे आपके बेस्ट स्मार्टफोन जिनको आप कंसीडर कर सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर। यानी अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, आपसे मिलता है अगली वीडियो के अंदर।